हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, कुछ ऐसे स्टॉक, तीन चार स्टॉक है मेरे पास जो कि MULTIYEAR BREAKOUT दे चुके हैं या फिर देने वाले हैं। तो ऐसे स्टॉक में आप अपने पैसे को डबल करने का एक मौका खोज सकते हैं और ये स्टॉक आपके पैसे को ज़रूर डबल करेंगे। तो यहाँ पे आप देखिए कि जो पहला स्टॉक मैं आपके सामने रख रहा हूँ, ये अपना हाई जो है कब बनाया था, यहाँ पे आप चेक कर पाओगे कि ये अपना हाई यहाँ पे आप देखिए कि 2007 के करीब बनाया था। जी हाँ दोस्तों, ये अपना हाई 2007 के करीब बनाया था। आप यहाँ पे देख सकते हो ये 2007, नवंबर 2007 में इसने अपना हाई बनाया था और अब जाके इसने फिर से अपना हाई ब्रेक किया है, यानी MULTIYEAR BREAKOUT है। जी हाँ दोस्तों, MULTIYEAR BREAKOUT यह स्टॉक दे रहा है। तो आप समझ पा रहे होंगे 2007 से 2023 तक का समय कितना लंबा चौड़ा समय है। देखते हैं कि यह कौन सा स्टॉक है जो कि इतने वर्षों के बाद ब्रेकआउट दे रहा है। दोस्तों ध्यान रहे, स्टॉक का फंडामेंटल भी स्ट्रांग होना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है, तभी यह स्टॉक ऊपर जाने के बाद सस्टेन कर पाएगा। एक बात और मैं आपको बता दूं कि जो यह ब्रेकआउट है, हो सकता है कि ये यहाँ पे ऊपर सस्टेन ना करे और, अ, जो है कि नीचे आके कुछ रिवर्सल, रिवर्सल दिखाए और यहाँ पे सपोर्ट लेने के बाद फिर दोबारा से ये उ-, वापस से ऊपर जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, ऐसे ऐसे करके यहाँ पे सपोर्ट लेने के बाद और फिर ऊपर उठ सकता है। अगर रीटेस्ट करने के बाद 450 के लेवल को रीटेस्ट करने के बाद या फिर 460 के लेवल को फिर ऊपर जाता है तो इसे हम एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट करार देंगे। तो चलिए देखते हैं कौन सा स्टॉक है। दोस्तों स्टॉक आपके सामने दिख रहा है, ये है एपटेक लिमिटेड। यहाँ पे देखिए एपटेक लिमिटेड, जिसका कि मार्केट कैप अभी फिलहाल में 2314 करोड़ है और पाँच सौ उनसठ के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। और फिलहाल में आप देखिए कि 583 का हाई है, 196 का लो है। दोस्तों रीटेस्ट करना, जो मैंने लेवल बताया 450 का लेवल, उसको रीटेस्ट करना काफ़ी ज़्यादा जरूरी हो जाता है। अगर यह रीटेस्ट करता है तो समझ लीजिए कि बहुत अच्छा रिटर्न आपको देने वाला है। तो दोस्तों ध्यान रहे, रीटेस्ट का इंतजार आप जरूर करें। फेस वैल्यू आप देखिए कि 10 है, डेट न के बराबर है कंपनी में, यानी अच्छी कंपनी दिखाई पड़ रही है। पेग रेशियो के हिसाब से महंगी है, लेकिन चूंकि एक अच्छा खासा ब्रेकआउट दिया है बहुत वर्षों के बाद, आर ओ ई भी और आर ओ सी भी अच्छा है। स्टॉक का पी 34 है, इंडस्ट्री का पी 41 है, यानी इंडस्ट्री के पी से सस्ता है। प्रमोटर होल्डिंग में आप देख पाओगे कि प्रमोटरों ने कुछ होल्डिंग 0.02% से घटाई है। एक बार आप क्वार्टरली रिजल्ट पे नज़र डाल सकते हैं। आप देखिए कि मार्च 22 में 225 करोड़ की सेल्स हुआ करती थी, जो कि बढ़ के चार सौ सत्तावन की सेल्स हो गई है, यानी दोगुना दिखाई पड़ रहा है सेल्स में बढ़ोतरी। और वहीं हम अगर प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट भी अच्छा खासा बढ़ा हुआ दिखाई पड़ रहा है, ईपीएस भी बढ़ रहा है, यानी कंपनी में ग्रोथ दिखाई पड़ रही है। दोस्तों और किसी चीज़ की बात करें जैसे कि कितनी होल्डिंग है प्रमोटर के पास, तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि जो प्रमोटर हैं उनके पास होल्डिंग परसेंटेज यहाँ पे देखिए कि प्रमोटर के पास 47% की होल्डिंग यहाँ पे दिखाई दे रही है यहाँ पे। और, अ, जो एफ आई आई है उनके पास 7.5 और डी आई आई के पास 1.22, वहीं हमारे और आप जैसे के पास 43% की होल्डिंग दिखाई पड़ रही है। यानी ओवरऑल मिला जुला कर कहें तो स्टॉक अच्छा है, आप इसमें एक, अ, डबल होने तक इस स्टॉक में बने रह सकते हैं, या आपके पैसे को आराम से डबल कर सकता है। बढ़ते हैं दूसरे स्टॉक की तरफ। दोस्तों दूसरा जो स्टॉक आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, अ, मैं बात कर रहा हूँ कैरियर पॉइंट के बारे में। आप यहाँ पे देखिए इस स्टॉक को, एक मिनट मैं इसके हाई पे लेके चलता हूँ आपको। इसका हाई आप थोड़ा सा सब्र करिए, हाँ, दो सौ छिहत्तर का हाई यह स्टॉक बनाया है और अभी भी अपने हाई की तरफ बढ़ रहा है और लग रहा है कि यह ज़रूर अपने हाई को ब्रेक करने वाला है। तो, तो आप यहाँ पे देख पाओगे कि ऑलरेडी इसका जो 2012 का हाई था उसको ब्रेक कर चुका है। यहाँ पे यहाँ पे आप देख पाओगे इसको ब्रेक कर चुका है और यह अपने सबसे दो दो हज़ार बारह में जब यह कंपनी लिस्ट हुई थी उसके उस हाई को यह ब्रेक करने वाला है जो दो सौ पचहत्तर, दो सौ छिहत्तर का है। तो इसको भी आप नोट करके चल सकते हो, यह अपने हाई को ब्रेक करने वाला है अभी, तो इस पर भी आप नज़र बना के रखें। मैं बात कर रहा था कैरियर पॉइंट के बारे में, आप यहाँ पे देखिए काफ़ी छोटी कंपनी है, स्मॉल कैप की कंपनी है। मार्केट कैप 443 करोड़ और 244 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। 248 का हाई है और अंठानवे का लो दिखाई पड़ रहा है। अगर हम पी के हिसाब से देखें तब भी यह स्टॉक सस्ता दिखाई पड़ रहा है। आरओई और आरओसी अच्छा नहीं है, तो इसलिए अभी थोड़ा सा इसमें आप नज़र बना के रखें। अगर ये अपने हाई को ब्रेक करता है तभी आपको एक अच्छा रिटर्न दे सकता है, लेकिन कंपनी के ऊपर कोई डेट नहीं है। एक बार इसके रिजल्ट को देख लेते हैं, कंपनी का रिजल्ट कैसा दिखाई पड़ रहा है दोस्तों। तो यहाँ पे हम चलते हैं इसके सीधे सीधे पीएनएल पे। आप देखिए कि पीएनएल में उनचास से चौवन करोड़, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे उनचास करोड़ से चौवन करोड़, यानी इसमें उठा पटक इसके रिजल्ट में काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए हमें उतना भरोसा नहीं हो रहा है। लेकिन हम यहाँ पे आप देखिए इसका जो प्रॉफिटेबिलिटी है काफ़ी ज़्यादा बढ़ी हुई है, दो हज़ार तेईस में जीरो से तेईस करोड़ हो चुकी है सीधे सीधे। लेकिन हमको लगता है कि यह एक सिक्लिकल स्टॉक की तरह बिहेव करता है, लेकिन अगर आई को ब्रेक करेगा तो आराम से आपको पचास परसेंट का रिटर्न मिलना तय है। दोस्तों यहाँ पे जो मैं दूसरा स्टॉक लेकर आया हूँ, आप देखिए कि इसका जो हाई है पंद्रह में, दो हज़ार पंद्रह में आप यहाँ पे देख पाओगे अप्रैल पंद्रह के करीब, ये यहाँ पे एक हज़ार बानवे दिखाई पड़ रहा है, यहाँ पे एक हज़ार नब्बे के करीब। तो आपको इसमें कैसे पोजीशन बनानी है ये बात आपको समझनी पड़ेगी। तो अगर ये एक हज़ार नब्बे के ऊपर अगर ये सस्टेन करता है एक हज़ार नब्बे के ऊपर, तभी आप इसमें जो है कि निवेश करके चल सकते हैं। और लेकिन ज़रूरी बात यह है कि इसे जो है कि सस्टेन करना पड़ेगा ऊपर वाली कैंडल पे। ध्यान रहे दोस्तों, एक मंथली चार्ट है, आपको डेली चार्ट पर भी चीज़ें समझ में आएगी, आप जाके देखना। अगर नहीं समझ में आती है तब भी आप मुझे कमेंट सेक्शन से बता सकते हो कि आपको क्या नहीं समझ में आ रहा है। दोस्तों यहाँ पे भी आप देख पाओगे कि स्टॉक अच्छे प्राइस पे अवेलेबल है, लेकिन एक बात ध्यान देने वाली है कि जो इसका पी रेशियो है वो अपने इंडस्ट्री के पी से महंगे वैल्यूएशन पे उपलब्ध है। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो डेट रेशियो भी आ, कम है, यानी स्टॉक कुल मिला जुला कर कहें तो डेट फ्री है। दोस्तों अगर पेग रेशियो की बात करें तो पेग रेशियो के हिसाब से भी यह स्टॉक महंगा दिखाई पड़ रहा है। अगर हम एक बार बैलेंस शीट को चेक कर लें, यहाँ पे आपके सामने हम बैलेंस शीट को खोलते हैं, देखते हैं कि क्या हाल चाल है। तो बैलेंस शीट में आप देखेंगे कि 335 करोड़ का रिजर्व यहाँ पे आप देख पाओगे। आप अगर मेरे कर्सर को देख रहे हैं तो 335 करोड़ का रिजर्व आपको दिखाई पड़ रहा होगा यहाँ पे, और 7 करोड़ का जो है कि बोरोइंग देखने को मिल रही होगी। दोस्तों यहाँ पे आप देख पाओगे। अब हम बात कर लेते हैं कंपनी के पीएनएल की। तो पीएनएल भी अच्छा खासा है, ठीक है, कंपनी ग्रोथिंग है, यहाँ पे आप देख पाओगे। और पीएनएल जो नेट प्रॉफिट है वो भी इंक्रीज हो रहा है। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे आप देख सकते हो कि कभी मार्च बारह में ग्यारह करोड़ का जो प्रॉफिट था वो अब छियासी करोड़ का हो चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हो। यानी कंपनी ठीक है, आप इस पर भी नज़र ज़रूर बना के रखें।
तो दोस्तों ये रहे तीन स्टॉक जो मैंने आपको बताया है। आपको और मैं तीन स्टॉक बताऊंगा जो कि ब्रेकआउट के करीब हैं या फिर ब्रेकआउट देने वाले हैं। काफ़ी ज़बरदस्त रिजल्ट भी है, इनके भी रिजल्ट अच्छे हैं, तो आप इसको ज़रूर कंसीडर करें अगर आपको शॉर्ट टर्म में पैसा बनाना है तो। ये स्टॉक दोगुने हो सकते हैं और नहीं तो कम से कम पचास परसेंट का रिटर्न तो आपको दे के जाएंगे। दोस्तों निवेश करने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की भी सलाह अवश्य लें, क्योंकि आपको भरोसा होना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि हम लोग जो है कि सेबी से रजिस्टर्ड नहीं है, सिर्फ अपने दम पे या फिर अपने भरोसे, अपने एनालिसिस के हिसाब से आपको चीज़ें बताने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों ये रही वीडियो, उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। अगर अगर कोई कमी रह जाती है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, सजेशन दे सकते हो। धन्यवाद।